हेलो फ्रेंड्स, मैं बबीता आज बात करूंगी सर्दी के मौसम में, especially जनवरी में जब ठंड बहुत ही ज़्यादा रहती है, कोहरे जो है बहुत लॉन्ग टाइम तक रहते हैं, ऐसे में आपको कौन-कौन से पौधे हैं जिनको हमें ज़रूर केयर करनी चाहिए। तो आज मैं यही बात करूंगी कि आप उन पौधों को कैसे बचाएं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। सबसे पहला पौधा जो है हमारा वो है snake plant. Snake plant generally लोग इंडोर रखना ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि ये इंडोर होने के साथ साथ एक एयर प्यूरीफायर का काम करता है और साथ में बहुत ही अच्छा फ्रेशनर का भी काम करता है, तो इसीलिए लोग अपने रूम में रखते हैं। इस पौधे को जो है उतनी धूप की ज़रूरत नहीं होती है, तो इसके लिए धूप उतना मायने नहीं रखता है। तो आप अगर इसे इंडोर रखे हैं तो बस एक बात का ध्यान देना है कि इसमें पानी का बिल्कुल हमें न कम डालना है न ज़्यादा डालना है। तो सर्दियों में इस पौधे की मतलब ख़राब होने की ज़्यादा चांसेस होती हैं, तो इसलिए जो है आपको इस पौधे को वाटरिंग का बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है। दूसरे नंबर पे जो पौधा है हमारा वो है जीजी प्लांट। फ्रेंड्स, जीजी प्लांट एक ऐसा प्लांट है जो कि सर्दियों में हमें इसकी थोड़ी एक्स्ट्रा केयर करनी होती है, नहीं तो इसकी पत्तियां जो हैं थोड़ा बहुत ही जल्दी येलो पड़ने लगती है। आपका पौधा अगर बाहर है तब तो ठीक है, नहीं तो अंदर है तो इस बात का ध्यान नोटिस ज़रूर करिएगा कि हाँ उसको अच्छे से दो घंटे की इनडायरेक्ट सनलाइट मिल रही है कि नहीं मिल रही है, क्योंकि सर्दियों में धूप तो होती नहीं है, थोड़ी बहुत होती है तो वो भी बहुत ही जल्दी चला जाता है। तो अगर आपने इंडोर रखा है तो कुछ दिन के लिए बाहर रखिए अगर आपके घर में जो है अच्छे से सनलाइट इनडायरेक्ट नहीं आ रही है तो। इस बात का हमें बिल्कुल मतलब बहुत ज़्यादा ध्यान देना है फ्रेंड्स, नहीं तो ये पौधा हमारा बहुत जल्दी ख़राब होने लगता है। जीजी प्लांट भी एक बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, मगर कुछ बातों का ध्यान देंगे तो ये आपका पौधा बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। और इसे मेन यही है कि धूप का हमें थोड़ा सा ध्यान देना है, इसके लिए धूप थोड़ी ज़रूरी होती है। थर्ड नंबर पे जो पौधा होता है वो है हमारा एरिका पाम। एरिका पाम में जो है बहुत ही ज़्यादा वाटरिंग के साथ साथ इसको भी इनडायरेक्ट सनलाइट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो इस पौधे को भी आप थोड़े दिन के लिए बाहर ज़रूर रखिए। और बहुत ज़्यादा फॉग है तो इससे जो है हमें पौधों को अपने फॉग से बचाना है, तो नाइट टाइम में थोड़ा सा शेड में रख दीजिए, नहीं तो इसकी पत्तियाँ जो है बहुत जल्दी टिप से ब्राउन होने लगती हैं। फ्रेंड्स, सब में कॉमन सी यही बात है कि जहाँ आप जो है सर्दी के टाइम में अपने पौधों को थोड़ा सा केयर करिए, उन पर डस्ट जमा हो जाता है सर्दी में ज़्यादा, तो कभी-कभी थोड़ा सा स्प्रे कर दीजिए। और अगला पौधा जो है हमारा जेड प्लांट। जेड प्लांट का भी यही है फ्रेंड्स कि सर्दी में इसका भी थोड़ा हमें एक्स्ट्रा केयर करनी होती है, तो इसको थोड़ा सा नाइट टाइम में शेड में रखिए, डायरेक्ट कोहरे के कांटेक्ट में ये पौधा नहीं आए तो ये पौधा भी हमारा बच जाएगा। और वाटरिंग का हमें जो है बहुत ही अच्छे से ध्यान देना है इस पौधे में, नहीं तो इसके भी ख़राब होने के काफ़ी चांसेस होते हैं, क्योंकि ये एक सकुलेंट वैरायटी का पौधा होता है। और इस पौधे के लिए भी धूप बहुत ही ज़रूरी होती है। अगर आपने इसे इंडोर रखा है तो जब भी धूप निकले तो इसे बाहर धूप ज़रूर दिखाएं। अगला पौधा जो है हमारा सिंगोनियम। सिंगोनियम के भी बहुत ही ज़्यादा चांस होते हैं सर्दियों में ख़राब होने के। इसके, इसके लिए धूप उतना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं होता है, मगर हाँ थोड़ा बहुत इनडायरेक्ट सनलाइट मिलनी चाहिए। जेड प्लांट है कि उसको धूप चाहिए, नहीं तो उसकी पत्तियाँ बहुत जल्दी फॉल डाउन होने लगती है। तो इस सिंगोनियम की बात करें तो इस पौधे के लिए स्पेशली इस बात का ध्यान देना है कि वाटरिंग का और कोहरे से बचाना है। कोहरे से बचाने के लिए इसे आपने अगर आउटडोर रखा है तो इसको थोड़ा सा शेड में रखिए और अगर पत्तियों पे बहुत ज़्यादा डस्ट हो गए हैं तो उनको कभी-कभी स्प्रे कर दीजिए या तो नहला नहला दीजिए, जिससे कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बहुत ही अच्छे से होगी, क्योंकि सर्दियों में पौधों के पत्तियों पे बहुत ज़्यादा डस्ट हो जाती हैं। अगला पौधा जो है हमारा वो है एलोवेरा। एलोवेरा भी एक सेकुलेंट वैरायटी का पौधा होता है, तो इसके ख़राब होने के चांसेस जो है मेन पानी के कारण होते हैं। धूप इसके लिए भी बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखते हैं, ये जो है बिना धूप के भी बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। और सर्दियों में थोड़ा सा इसको भी शेड में रखना है अगर आपके यहाँ कोहरा बहुत ज़्यादा पड़ रहा है तो। और नेक्स्ट प्लांट जो है हमारा वो है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट भी थोड़ा सा हमें इस पौधे को भी कोहरे से बचाना होता है। बहुत ज़्यादा कोहरा है हो रहा है तो एकदम खुले में नहीं रखिए, इसको थोड़ा सा शेड में रखिए, फिर अग, अगली सुबह इसको थोड़े से धूप में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं कुछ टाइम के लिए। तो इसमें भी जो है हमें वाटरिंग का, सारे पौधे में ये कॉमन चीज़ है फ्रेंड्स, वाटरिंग का स्पेशली ध्यान देना है। मगर कुछ पौधों में जो है धूप ज़रूरी बहुत ज़्यादा रहती है और कुछ में नहीं ज़रूरी होती है, तो उसका इफ़ेक्ट हमारे पौधे पे बहुत ही जल्दी आने लगता है। तो आपको बस यही नोटिस करना है इन सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट कौन से पौधे की क्या है। नेक्स्ट प्लांट जो है हमारा वो है तुलसी। तुलसी एक ऐसा पौधा है फ्रेंड्स जो कि सर्दियों में काफ़ी ज़्यादा जल्दी ख़राब हो जाती है। मैक्सिमम तुलसी जो है सर्दियों में ही ख़राब होती है और तुलसी की जो लाइफ साइकिल होती है वो थोड़ी कम होती है, आ, मतलब ढाई मतलब डेढ़ साल से दो साल तक ही होती है। तो इसलिए आप तुलसी का भी स्पेशली ध्यान दीजिए। और तुलसी के लिए तो धूप तो ज़रूरी है ही, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उसकी अच्छी ग्रोथ के लिए। नेक्स्ट पौधा जो है हमारा सर्दियों में ख़राब होने का वो होता है क्रोटान। तो क्रोटान को भी आपको थोड़ा सा धूप दिखाना है, इसके लिए धूप बहुत ही ज़रूरी है, कोहरे से बचाना है, वाटरिंग का बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो अगर हेल्पफुल लगा तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।